नमस्कार, जय हिंद प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे आप सभी? I hope you are well and good. स्वागत है आप सबका SCIENCE ACADEMY BEAWAR के यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपका अपना पवन सर और आज हम रिवीजन क्लास नंबर टू स्टार्ट कर रहे हैं। और पिछली क्लास में जिसका मैं लिंक आई बटन में दे दूंगा, मैंने आपको अक्षीय तीव्रता तक का कंप्लीट रिवीजन करवा दिया था। आज का टॉपिक हम स्टार्ट कर रहे हैं निरक्षीय तीव्रता। आज का टॉपिक रहेगा अपना निरक्षीय तीव्रता। अगेन आप सबको पता होना चाहिए कि जब हमें दो या अधिक आवेशों के कारण किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र ज्ञात करना हो तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, प्रत्येक आवेशों के कारण विद्युत क्षेत्र निकाल लेते हैं और फिर उसको हम या तो मैग्नीट्यूड वाइज जोड़ देते हैं या फिर सदिश यूज करके उसको जोड़ देते हैं, जैसा सहूलियत भरा हो। तो चलिए निरक्षीय तीव्रता का व्यंजक हम बनाने जा रहे हैं। ये मान लीजिए आपका माइनस क्यू से प्लस क्यू द्विध्रुव है और ये इसका सेंटर है, यहां से यहां की दूरी ए है और यहां से यहां की दूरी ए है। और मान लेते हैं कि यहां पर इसके निरक्ष पर इस बिंदु पर मुझे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करने के लिए हम इमेजिन करते हैं, हम ये मानते हैं कि यहाँ पर कोई एक पॉजिटिव चार्ज रखा होगा। तो अब आप देखो कि उस पॉजिटिव चार्ज को ये वाला जो चार्ज है, ये जो प्लस क्यू चार्ज है और ये माइनस क्यू चार्ज है, ये क्या कर रहा होगा? तो सर ये प्लस क्यू चार्ज यहाँ पर जो इमेजिनरी पॉजिटिव चार्ज रखा उसको रिपेल कर रहा होगा, राइट। इट मीन्स यदि मैं कहूँ तो ये जो इस तरफ इस पर Electric field लगा रहा होगा और इसको मैं ई प्लस कह देता हूं, क्या कहता हूं, ई प्लस कह देता हूं। और ये वाला जो चार्ज है वो इसको अपनी तरफ खींच रहा होगा, क्या कर रहा होगा, अपनी तरफ खींच रहा होगा। इस Electric field को मैं कह देता हूं ई माइनस, क्या कहता हूं, ई माइनस। अब आप सोचो ये एंगल यदि थीटा है तो ये एंगल भी क्या होगा, थीटा होगा। सिमिलरली मैं यहां पर एक काम कर सकता हूं कि ये एंगल थीटा है तो फिर ये एंगल भी थीटा होगा और ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी थीटा होगा और ये एंगल थीटा है तो फिर ये एंगल भी क्या होगा, थीटा होगा। अब हम क्या कर रहे हैं इस जगह पर, इस जगह पर हम सर Electric field प्लस और माइनस दोनों के कंपोनेंट ले रहे हैं, दोनों के घटक ले रहे हैं। तो इसका जब इस तरफ घटक लूंगा, इस ई प्लस का इस तरफ घटक लूंगा तो वो आएगा ई प्लस साइन थीटा, और इस तरफ इसका घटक लूंगा तो आएगा ई माइनस साइन थीटा। इसका इधर घटक लूंगा तो आएगा ई प्लस कॉस थीटा, और इसका इधर घटक लूंगा तो आएगा ई माइनस कॉस थीटा। आप देखो ये दोनों जो कंपोनेंट है परिमाण में समान और दिशा में विपरीत होने के कारण एक दूसरे को क्या कर देंगे, कैंसिल आउट कर देंगे। तो फिर इस पॉइंट पर जो परिणामी विद्युत क्षेत्र बनने वाला है बेटा मेरे, जो इस पॉइंट पर परिणामी विद्युत क्षेत्र बनेगा वो क्या बनेगा सर, ई, उसको मैं पी कह दूं तो हो जाएगा ई प्लस कॉस थीटा plus E minus cos theta, E minus cos theta. ये प्लस और माइनस, और ध्यान रखना मेरे बोलने का मतलब ई प्लस से मेरा मतलब ये है और ई माइनस से मेरा मतलब ये है। ये संकेत बताने के लिए लिखा गया है। कई बार जो मैं बोलता हूं उसको बच्चे ऐसा लिख लेते हैं ई प्लस कोस थीटा और ई माइनस कोस थीटा। ये, ये मैं जो बोल रहा हूं वो नहीं है, मैं ये बोल रहा हूं। बात समझ में आई क्या? यस या नो? चलिए अब मैं क्या करता हूं कि प्लस क्यू चार्ज के कारण Electric field निकाल लेते हैं अपन। तो प्लस क्यू चार्ज के कारण देखो भाई यहां से यहां की दूरी कितनी है आर, तो ये दूरी कितनी हो जाएगी R square plus A square under root, और ये वाली दूरी भी कितनी हो जाएगी R square plus A square का अंडर रूट, राइट। तो भाई किसी भी चार्ज क्यू के कारण आर दूरी पर Electric field क्या होता है के क्यू डिवाइड बाई दूरी स्क्वायर आर स्क्वायर। तो ध्यान रखना इस प्लस क्यू चार्ज के कारण यहाँ Electric field का जो मैग्नीट्यूड होगा वो क्या होगा के क्यू डिवाइड बाई इस दूरी का स्क्वायर यानी R square plus A square हो जाएगा, क्योंकि अंडर रूट स्क्वायर को क्या कर देगा कैंसिल आउट कर देगा। सिमिलरली ई माइनस में लिखना चाहूं मैग्नीट्यूड में तो क्या हो जाएगा K Q divide by R square plus A square. Yes या no? K Q square plus R square plus A square. Hello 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 hello, class के टाइम पे जब फोन कर रहा तब तो उठा नहीं रहा, अब फोन कर रहा है बावड़ा आदमी। हाँ, तो जब ये दोनों वैल्यू यहाँ पुट करूंगा बेटा मेरे, तो ई जो इस पॉइंट पर पी आएगा वो क्या आएगा बताओ? ये आ जाएगा K Q divide by R square plus A square cos theta और plus K Q divide by R square plus A square cos theta. अरे यस या नो? यहां से देखो आप तो ये क्या आ गया ई एट पॉइंट पी क्या आ गया? कहाँ है बेटा, कहाँ है? अरे तू इसको क्या गोली दे के चला गया, ये कह रहा जोधपुर चला गया। चलो ठीक है, जब मजाक लास्ट में कह दिया करके मजाक था। हाँ हाँ ठीक है ठीक। कैसे कैसे बच्चे हैं, उसको कह के चला गया कि मैं तो जोधपुर जा रहा हूँ, बैग मेरा यहीं पड़ा है, किस काम जा रहा है कि नहीं बताऊंगा। <laughs> टू के Q cos theta divide by क्या हो जाएगा R square plus A square. Yes या नो? कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां से कोस थीटा की वैल्यू लिखो तो बेटा इस ट्राइंगल में, इस ट्राइंगल में मैं कोस थीटा की वैल्यू या इस ट्राइंगल में कोस थीटा की वैल्यू ढूंढूं तो क्या मिलेगा भाई, बेस बाय हाइपोटेन्यूज, तो बेस क्या है ए और हाइपोटेन्यूज क्या है R square plus A square की पावर एक बटा दो। अब ये कोस थीटा का मान यहाँ उठा के रख दूं तो ई एट पी क्या हो जाएगा बताओ, two K Q A divide by R square plus A square की घात कितनी हो जाएगी तीन बटा दो, क्योंकि एक तो ऑलरेडी यार एक बटा दो और आ जाएगा, आधार घात आधार समान हो तो घातें जुड़ जाती है। अब ध्यान रखना बेटा, यदि मैं इसको ई एट पी लिखना चाहूं तो क्या लिखूंगा, देखो ध्यान रखना के क्यू गुणा टू ए साथ ले लूं, divide by R square plus A square की पावर थ्री बाई टू। आर ये नो, यहां तक किसी को कोई दिक्कत है तो बता, नहीं है। अब देख बेटा मेरे, यहां पर मैं एक कंडीशन लगाऊंगा, है ना, पहले कंडीशन लगाने से पहले मैं इसको लिख देता हूं ई एट पी पॉइंट, जिसे मैं निरक्षीय कहूंगा आगे चलकर, वो क्या आएगा K P by R square plus A square की पावर थ्री बाई टू। ये पी क्यों लिख दिया, क्योंकि पी क्या होता है सर, क्यू गुणा टू ए होता है, यानी डाइपोल मोमेंट होता है। अरे ये नो, किसी कोई दिक्कत, तो यहाँ पर ई, अब तो कही दो यार इसको निरक्षीय क्या आएगा, ये आएगा sir K P by R cube. क्या आएगा के पी बाई, यदि इसको सदिश रूप में लिखना पड़े, ई निरक्षीय सदिश रूप में लिखना पड़े तो क्या आ जाएगा minus K P by R cube. ये माइनस क्यों आया पता चला तुमको, ये माइनस इसलिए आया सर क्योंकि इस डाइपोल का डाइपोल मोमेंट इस साइड में, इस दिशा में, और रिजल्टेंट Electric field कहाँ आ रहा है, उस दिशा में आ रहा है। यहां तक किसी को दिक्कत नहीं है, पक्का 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 हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में ये सवाल होगा ही होगा। द्विध्रुव क्या है, या तो अक्षीय तीव्रता का व्यंजक बना देगा या फिर निरक्षीय तीव्रता का व्यंजक बना देगा। और हाँ, इनकी इतनी लिख लिख के प्रैक्टिस करें बेटा कि आपको वहां पर ये सोचने की जरूरत ना पड़े कि आप क्या लिख रहे हैं या आपको अगला कदम या अगला स्टेप क्या लिखना है। बात समझ में आई क्या? आगे बढ़े यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, पक्का। बाकी सब आप जो है देख चुके हैं। अब आगे बात करते हैं सर कि कोई भी द्विध्रुव है एक समान विद्युत क्षेत्र में रख दिया जाए तो उस पर कितना परिणामी बल लगेगा और क्या उसका बलागुण होगा। तो ध्यान देना, टॉपिक अपना है एक समान, एक समान विद्युत क्षेत्र में द्विध्रुव पर बल एवं बलागुण, बल एवं बलागुण। इधर देखो बेटा, मान लेते हैं कि सर ये क्या है, एक समान विद्युत क्षेत्र है, और इस एक समान विद्युत क्षेत्र में, इस एक समान विद्युत क्षेत्र में सर ये एक द्विध्रुव रखा हुआ है, इधर है माइनस क्यू और यहाँ है प्लस क्यू। आप देखो ये यूनिफॉर्म Electric field ई है और Electric field में जो चार्ज पर फोर्स लगता है वो क्या लगता है, F is equal to Q into E, यही लगता है, right. Depends on the nature of charge, direction इस बात पर डिपेंड करेगी कि चार्ज का नेचर क्या, पॉजिटिव हो तो in the direction of electric field और नेगेटिव हो तो opposite to the electric field. तो पॉजिटिव पर चार्ज जो लगेगा, फोर्स जो लगेगा एफ पॉजिटिव इधर लगेगा और वो कितना होगा क्यू इंटू ई, और नेगेटिव पर फोर्स किधर लगेगा, इधर लगेगा, एफ नेगेटिव वो भी कितना होगा माइनस क्यू ई, क्या होगा माइनस क्यू ई। यदि मैं परिणामी बल की बात करूं, किसकी बात करूं, परिणामी बल की, तो सर परिणामी बल जो होगा एफ नेट वो क्या होगा बताओ सर, पॉजिटिव पर कितना लग रहा है प्लस नेगेटिव पर कितना लग रहा है, तो एफ नेट क्या हो जाएगा sir Q E plus minus Q E, दोनों को जोड़ेंगे तो एफ नेट क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। यानी एक समान विद्युत क्षेत्र में द्विध्रुव पर परिणामी बल शून्य होता है। परिणामी बल शून्य है इसका मतलब इस पर कोई भी त्वरण भी नहीं होगा, रेखीय त्वरण नहीं होगा, यानी ये रेखीय गति नहीं करेगा, यानी ये डाइपोल इससे आगे नहीं जा सकता। इस पॉइंट के अबाउट अब कुछ कर सकता है, क्या कर सकता है उसकी बात करते हैं। यहां से यहां तक टोटल लंबाई कितनी है, टू ए। मैं मान लेता हूं कि Electric field के साथ इसने कितना एंगल बना रखा है, थीटा। तो यहां इन दोनों फोर्सेज की लाइन ऑफ एक्शन के बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस कितना होगा, टू ए साइन थीटा। बलाघूर्ण क्या कहता है, बल युग्म के किसी एक बल का परिमाण गुणा परपेंडिकुलर दूरी, लंबवत दूरी, आर नो। तो टो क्या हो जाएगा, क्यू गुणा ई और परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या हो गया, टू ए साइन थीटा। क्या मैं इसको ऐसे लिख दूं, क्यू गुणा टू ए फिर साथ में ई और साइन थीटा। क्या टो बराबर ये क्यू गुणा टू ए पी हो गया क्या, तो ये क्या हो गया P E sine theta. Vector form में यदि लिखना चाहे इसको तो टो क्या हो जाएगा, पी क्रॉस ई। यानी कहने का मतलब द्विध्रुव आघूर्ण और विद्युत क्षेत्र सदिश के सदिश गुणा से परिभाषित राशि बलाघूर्ण है। बात समझ में आई क्या, यस या नो? अब ध्यान रखना बेटा, यहां से कुछ बातें और कर सकता हूं जो मैं आगे करके च-, अ, ले लेता हूं। इधर देखो टो बराबर अपने पास क्या आया, पी ई साइन थीटा। अब इसकी कुछ कंडीशन होगी बेटा, है ना, बेसिक कंडीशन। पहले मैं कह रहा हूं थीटा बराबर जीरो डिग्री की बात कर लो, it means P and E ये क्या होंगे, पैरेलल टू ईच अदर, एक ही डायरेक्शन में होंगे। इस सिचुएशन में टो क्या आएगा, P E sine zero, sine zero का मान कितना होता है, जीरो, तो यहाँ टो क्या आ जाएगा, जीरो। टो जीरो जब आता है तो इसे कहेंगे हम स्टेबल इक्विलिब्रियम। क्या कहेंगे, यानी स्थायी संतुलन। बोर्ड एग्जाम में सवाल बनता है बेटा, स्थायी संतुलन की स्थिति में थीटा कितना होता है? 0 डिग्री। अब मैं थीटा बराबर क्या कर दूं सर? 90 डिग्री कर दूं। थीटा बराबर 90 डिग्री का मतलब पी एंड ई क्या होंगे बताओ sir? Perpendicular to each other होंगे, एक दूसरे क्या होंगे? लंबवत होंगे। उस सिचुएशन में टो क्या बन जाएगा? पी ई साइन 90। बताओ साइन 90 का मान क्या होगा? 1। साइन 90 का मान 1 होगा, यानी ये अधिकतम बलाघूर्ण की स्थिति है। टो मैक्सिमम क्या होता है? पी गुणा ई। तो अधिकतम बलाघूर्ण की स्थिति में थीटा कितना होता है? यानी थीटा बराबर 90 होता है तो बलाघूर्ण क्या होता है? अधिकतम होता है, राइट। और अब थीटा बराबर आता है 180 डिग्री। तो सर इस सिचुएशन में पी एंड ई ये क्या होंगे sir? Anti parallel to each other होंगे, एक दूसरे के विपरीत होंगे। इस सिचुएशन में टो क्या हो जाएगा? P E sine 180 degree. Sine 180 degree क्या होता है? जीरो। तो ये भी क्या हो गया? जीरो। सर इस जीरो में और इस जीरो में डिफरेंस क्या है? ये अस्थायी संतुलन है। कौन सा संतुलन है? अस्थायी संतुलन, यानी अनस्टेबल इक्विलिब्रियम है। बात समझ में आ गई क्या? आ रही है या नो? यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यस और नो? आगे बढ़े क्या? अरे हाँ ना बताओ, आगे बढ़े, हो गया। अब आता है सर द्विध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य, फिर आता है स्थितिज ऊर्जा, है ना। तो अगला टॉपिक है एक समान विद्युत क्षेत्र में द्विध्रुव को घुमाने में कार्य, घुमाने में कार्य, ठीक है। तो मान लेते हैं सर कि ये एक समान विद्युत क्षेत्र है, है ना। एक समान विद्युत क्षेत्र को किससे निरूपित करते हैं बताने की जरूरत नहीं है, है? ये हो गया आपका माइनस क्यू और ये हो गया प्लस क्यू। मान लेते हैं ये कोई थीटा वन स्थिति है, है ना। यहां से इस डाइपोल को थीटा टू स्थिति तक क्या कर रहे हैं हम, घुमा रहे हैं, प्लस क्यू और माइनस क्यू, राइट, यस या नो। तो कार्य क्या हो जाएगा? Integration of tau d theta, और कहां से कहां तक? थीटा वन से थीटा टू तक घुमा रहे हैं सर, राइट। चूंकि टो क्या होता है, अभी तो बनाया था पी ई साइन थीटा, तो ये मान यहां पर रखेंगे हम, तो डब्ल्यू क्या हो जाएगा बताओ सर? ये हो जाएगा थीटा वन से theta two P E sine theta d theta. P E को बाहर ले लो तो ये पी ई बाहर आ गया, क्या बचा? थीटा वन से theta two sine theta d theta. Sine theta का इंटीग्रेशन क्या होता है? माइनस कोस थीटा, ध्यान रखना क्या होता है।
अवकलन साइन थीटा का कोस थीटा होता है, समाकलन माइनस होता है, ये ध्यान रखना। W क्या हो जाएगा? P E minus cos theta और theta two theta one, right. तो हम इसको लिखेंगे W is equal to P E minus cos theta two और minus minus plus cos theta one. इसको हम लिख सकते हैं W बराबर P E cos theta one minus cos theta two. यहां तक किसी को कोई दिक्कत है तो बता। ये है सर द्विध्रुव को थीटा वन से थीटा टू तक घुमाने में किया गया कार्य। क्या इसकी भी विशेष स्थितियां ले ले गया है? W बराबर क्या है sir? P E cos theta one minus cos theta two. अरे हाँ या ना, ठीक है। अब देखना बेटा, ध्यान रखना, जब मैं थीटा वन बराबर जीरो डिग्री लूं और थीटा टू बराबर नाइन्टी डिग्री लूं, राइट, तो उस सिचुएशन में W क्या हो जाएगा बताओ? P E cos zero degree minus cos ninety degree, right. तो cos 90 डिग्री की वैल्यू तो क्या होती है? जीरो, और इसकी क्या होती है? वन। तो यहां से W क्या आ गया? P E। ये क्या आ गया? P E। Yes या नो? थीटा वन बराबर जीरो डिग्री लूं एंड थीटा टू बराबर क्या ले लूं? 180 डिग्री ले लूं, राइट। तो उस सिचुएशन में W क्या आ जाएगा sir? P E cos zero degree minus cos 180 degree. अब आप देखो cos 180 खुद क्या होता है? माइनस वन, ये क्या होता है? वन, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो W क्या आ जाएगा? ट्वाइस ऑफ पी ई, यानी टू पी ई। ध्यान रखना। तो मैं ये कह दूं कि द्विध्रुव को जीरो से नब्बे घुमाने में जितना कार्य करना पड़ता है उसका जस्ट डबल कार्य करना पड़ेगा जीरो से एक सौ अस्सी घुमाने में। कई बार इसका अनुपात भी पूछ लेता है, जीरो से नब्बे गुणा ये ऐसे पूछ लेता है, theta zero two divide by W zero to one eighty. तो इस सिचुएशन में ऊपर होता है आपका पीई और नीचे होता है टू पीई, तो ये एक बटा दो आ जाता है। क्या आ जाता है? एक बटा दो। ऐसा सवाल भी घुमा फिरा के आपको पूछा जा सकता है। यहां तक किसी कोई दिक्कत नहीं है, पक्का। अब आता है इसकी स्थितिज ऊर्जा। अरे द्विध्रुव को एक समान विद्युत क्षेत्र में जब हम 90 डिग्री से किसी भी कोण थीटा तक घुमाए तो जो कार्य करना पड़ता है वही क्या होता है? स्थितिज ऊर्जा। यानी U बराबर क्या हो जाएगा? 90 डिग्री से एनी एंगल थीटा तो डी थीटा। इसको क्या लिखेंगे? 90 डिग्री से theta PE sine theta D theta. वही चीज U is equal to क्या हो जाएगा? PE बाहर ले लो सर, और इसका हो जाएगा साइन थीटा का माइनस कॉस थीटा 90 से थीटा। एक बार थीटा रखेंगे तो u बराबर P E minus cos theta minus minus plus cos 90, cos 90 क्या हो गया? जीरो। क्या हो गया? जीरो। तो ये क्या बचा? U बराबर minus P E cos theta. क्या मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं क्या? U is equal to minus P dot E। अरे हाँ या ना, किसी कोई दिक्कत नहीं है। P और E के अदिश गुणनफल का ऋणात्मक मान किसके बराबर होता है? अब ध्यान देना, यहां से U is equal to minus P E cos theta आ रहा है, क्या अलग अलग स्थिति ले लूं क्या? थीटा बराबर जीरो डिग्री ले, हैं? थीटा बराबर जीरो डिग्री पर U बराबर क्या हो जाएगा? Minus P E cos zero degree. Cos zero degree की वैल्यू क्या बताओ? तो U बराबर क्या हो गया? Minus P E. Potential energy negative मतलब स्टेबल। कौन सा संतुलन? स्थायी संतुलन। बात समझ में आ गई क्या? पोटेंशियल एनर्जी नेगेटिव का मतलब क्या हो गया? स्टेबल इक्विलिब्रियम, स्थायी संतुलन। थीटा बराबर 90 डिग्री तो U बराबर क्या हो गया? Minus P E cos 90, cos 90 zero होता है, U बराबर जीरो। इस सिचुएशन को हम कह सकते हैं कि जीरो पोटेंशियल एनर्जी। यस या नो? हाँ। थीटा बराबर क्या हो जाएगा? 180 डिग्री। थीटा बराबर 180 डिग्री होने पर U बराबर क्या हो जाएगा? Minus P E cos 180 degree, और cos 180 डिग्री क्या होता है? माइनस वन, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस, तो U क्या हो जाएगा? Plus P E. Potential energy positive, इसका मतलब कौन सा संतुलन? अस्थायी यानी अनस्टेबल इक्विलिब्रियम। अरे यस या नो? यहां तक किसी कोई दिक्कत है तो बता। मेरे हिसाब से तो किसी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। क्लियर है? आपने नोट्स में नजर रखे, और मैं फिर कह रहा हूं आपकी क्लास होने के बाद में इसको रगड़ रगड़ के रगड़ रगड़ के लिखे, नहीं तो फिर बात समझ में नहीं आएगी बेटा। <coughs> सॉरी, चले आगे बढ़े। ठीक है, बहुत गर्मी है यार, थोड़ा पानी देना है क्या? दे, जल्दी दे बेटा। हाँ आह, आ जाओ। अब क्या पढ़ते? पहले आवेश वितरण पढ़ लेते हैं। क्या कर लेते? आवेश वितरण। ज्यादा अच्छा रहेगा कि इसको क्या कहे? सतत आवेश वितरण। तीन प्रकार का होता है बेटा, है ना। एक तो होता है रेखीय, एक होता है पृष्ठीय, एक होता है आयतनीय। इसके लिए रेखीय आवेश घनत्व डीक्यू बाई एकांक लंबाई पर वितरित आवेश का मान रेखीय आवेश घनत्व कहलाता है। बोर्ड एग्जाम में सवाल पूछा गया है, रेखीय आवेश घनत्व को परिभाषित करते हुए मात्रक और विमा लिखी है, लिख लोगे क्या? आर्यशिया नो, है ना? पृष्ठीय आवेश घनत्व के लिए sigma D Q by D S या डी ए जो भी लिख लो, D Q by D A ले लो या डी एस ले लो। एकांक पृष्ठीय क्षेत्रफल पर आवेश का मान क्या कहलाता है? पृष्ठीय आवेश घनत्व कहलाता है। और इसके लिए रो डिफाइन होता है D Q by D V. एकांक आयतन में वितरित, आयतन पर नहीं, आयतन में वितरित आवेश का मान। इसका मात्रक क्या हो जाएगा? कुलाम प्रति मीटर। इसका क्या हो जाएगा? कुलाम प्रति मीटर स्क्वायर। इसका क्या हो जाएगा? कुलाम प्रति मीटर। हाँ, इसकी विमा क्या हो जाएगी? L minus one A one T one या टी वन ए वन जो भी कह दो। अरे नो है, इसका क्या हो जाएगा? L minus two A one T one और इसका L minus three A one T one या टी वन ए वन जो भी आप कहना चाहो। यहां तक किसी कोई दिक्कत है तो बता। अरे नो, डेफिनेशन भी लिख लोगे ना? लिख लोगे डेफिनेशन भी? क्लियर है? आगे बढ़े पक्का? अब आगे बढ़ते हैं अपन और बात करते हैं सर किसकी? फ्लक्स की। किसकी बात करते हैं? फ्लक्स की। फ्लक्स क्या है भाई? ध्यान रखना, फ्लक्स क्या है? अदिश गुणा करते हैं किसका? अरे किसका करते हैं? हाँ, तो फाई ई क्या हो जाएगा? E dot A, E dot A, यानी विद्युत क्षेत्र सदिश और क्षेत्रफल सदिश के अदिश गुणनफल से परिभाषित राशि क्या कहलाती है? फ्लक्स कहलाती है। क्या कहलाती है बेटा? फ्लक्स कहलाती है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स कहलाती है। हम ये भी कह सकते हैं कि कोई एरिया है उससे जितनी नंबर ऑफ लाइंस पास कर रही है Electric field lines perpendicular, वो क्या कहलाएगी? फील्ड लाइंस, राइट, आपका फ्लक्स कहलाएगी। यस या नो? यानी विद्युत क्षेत्र में रखे एकांक क्षेत्रफल से लंबवत गुजरने वाली विद्युत क्षेत्र रेखाओं की संख्या कहलाती है फ्लक्स कहलाती है, राइट, ये भी हम कह सकते हैं। हाँ, <clears throat> यहीं से ही एक बात कर लेते हैं, फ्लक्स क्या है? अदिश है यानी स्केलर है, मात्रक क्या हो जाएगा? मात्रक क्या हो जाएगा? बताओ बताओ बताओ। न्यूटन मीटर स्क्वायर पर कूलाम, यस या नो? और विमा क्या हो जाएगी? वैसे इसको और क्या बोलते हैं? विमा क्या हो जाएगी?
है? है तेरह इकतीस, हाँ, M one L three T minus three A minus one, तेरह इकतीस पीछे वाले माइनस के। अब ध्यान रखना बेटा, यहां पर मैं फाई इज इक्वल टू या phi E is equal to E A cos theta लिख सकता हूं। तो आपको कोई पूछ ले कि विद्युत फ्लक्स किन किन बातों पर निर्भर करता है, विद्युत क्षेत्र के परिमाण पर निर्भर करता है, क्षेत्रफल के परिमाण पर निर्भर करता है, और विद्युत क्षेत्र सदिश और क्षेत्रफल सदिश के बीच के कोण की कोज्या पर क्या करता है। बात समझ में आ रही है क्या? अब देखना बेटा, यहां से तीन स्थिति आएगी। एक चीज और, फ्लक्स का मान धनात्मक, ऋणात्मक और शून्य। अब देखना, मैं पॉजिटिव फ्लक्स के लिए एक कंडीशन बनाना हूं, थीटा बराबर जीरो, तो फाई क्या हो जाएगा, E A cos zero degree, cos zero degree की वैल्यू क्या होती है वन, तो फाई क्या हो जाएगा ई ए, और क्या हो जाएगा ई, यानी यहाँ पॉजिटिव है। वैसे पॉजिटिव फ्लक्स की एक शर्त है, वो क्या है कि थीटा का मान नब्बे से क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए और जीरो से बराबर हो सकता है, यानी कोस का मान जहाँ पॉजिटिव होगा फ्लक्स का मान वहां क्या होगा, पॉजिटिव होगा, राइट। थीटा बराबर बात करते हैं 90 डिग्री, तो फाई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा ई ए कोस 90, कोस 90 क्या होता है बेटा, तो फाई क्या हो जाएगा जीरो, फाई क्या हो जाएगा, थीटा बराबर 180 डिग्री, तो फाई क्या हो जाएगा ई ए कोस 180, कोस 180 की वैल्यू क्या है बेटा मेरे माइनस वन, तो फाई क्या हो जाएगा minus E A, minus E A. इसकी इन जनरल शर्त होती है कि थीटा का मान 90 से बड़ा हो और 180 के बराबर या छोटा हो। ये फ्लक्स के धनात्मक, ऋणात्मक और शून्य होने की कंडीशंस हो गई। यहां तक किसी को कोई दिक्कत है क्या? नहीं है, पक्का क्लियर है? अरे हाँ या ना? आगे बढ़े क्या? चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सर किसकी, गाउस के नियम की। किसकी बात करते हैं? गाउस के नियम की, है ना, या गाउस का नियम लिख दो भाई, है ना, गाउस का नियम। गाउस का नियम क्या कहता है? गाउस का नियम कहता है सर फाई जो है वो summation Q by epsilon zero है, यानी गाउस के नियम के अनुसार किसी भी, किसी भी बंद काल्पनिक पृष्ठ से गुजरने वाला फ्लक्स पृष्ठ द्वारा परिबद्ध आवेश और एक बटा एप्सिलॉन जीरो के गुणनफल के क्या होता है, बराबर होता है। जहां एप्सिलॉन जीरो क्या होता है, निर्वात की विद्युतशीलता है, निर्वात की क्या है, विद्युतशीलता है सर, है ना। और सिमेशन क्यू क्या है, परिबद्ध कुल आवेश, परिबद्ध कुल आवेश। अरे बात समझ में आई क्या? यहां तक किसी को दिक्कत है? नहीं है, पक्का क्लियर। गाउस का नियम किस किस के बीच में रिश्ता बनाता है, phi and Q, फ्लक्स और आवेश के बीच में सीधा संबंध बताता है। एक चीज और देखो, फाई क्या है sir? Summation Q by epsilon zero. इधर देखना, यदि समेशन क्यू का मान जीरो है तो फाई भी क्या होगा? यदि समेशन क्यू का मान लेस देन जीरो है तो फाई क्या होगा? यानी नेगेटिव। और यदि समेशन क्यू का मान ग्रेटर देन जीरो है तो फाई भी क्या होगा? अरे यस या नो? फ्लक्स धनात्मक होने का मतलब परिबद्ध पृष्ठ में कुल आवेश जो है वो क्या है? धनात्मक है। रिजल्टेंट चार्ज क्या है? पॉजिटिव है। और नेगेटिव होने का मतलब क्या है? अब एक सवाल पूछा जाता है कि एक पृष्ठ में एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पांच नहीं, एन द्विध्रुव रखे हुए है ना, वैसे दो वाला ही बनता आपके, तो द्विध्रुव रखे हुए, इससे फ्लक्स बताओ क्या आएगा? जीरो, क्योंकि किसी भी द्विध्रुव का कुल आवेश क्या होता है? शून्य होता है। अरे ऐसा नो, प्लस जितना माइनस, तो कुल आवेश द्विध्रुव का क्या होता है? शून्य होता है। तो सर फिर द्विध्रुव पर आवेश से हमारा क्या मतलब है? हमारा मतलब है किसी एक आवेश पर परिमाण से। बात समझ में आई क्या? अरे ऐसा नो, यहां तक कि कोई भी बात आपके ऐसी नहीं होनी चाहिए समझ में नहीं आए। एक चीज, फ्लक्स का मान जो है, यहां पर एक हम पृष्ठ लेंगे, गाउसियन पृष्ठ। क्या लेंगे? तो गाउस के नियम को अप्लाई करने के लिए, काम में लेने के लिए एक हम गाउस पृष्ठ चुनते हैं, काल्पनिक पृष्ठ चुनते हैं, उसको क्या कहते हैं? गाउसियन पृष्ठ। ध्यान रखना, गाउसियन पृष्ठ सदैव क्या होना चाहिए? सममित होना चाहिए। गाउसियन पृष्ठ क्या होना चाहिए? सममित होना चाहिए। और इसके लिए थीटा का मान है तो जीरो डिग्री या एक सौ अस्सी डिग्री या फिर नाइन्टी डिग्री होना चाहिए, ताकि कैलकुलेशन करना क्या हो जाए, इजी हो जाए। बात समझ में आई क्या? ये नो, सममित होने से मेरा तात्पर्य यह है कि वहां ई को क्या माना जा सकता है? नियत। ई को क्या माना जा सकता है? नियत माना जा सकता है। एक चीज और ध्यान देना है बेटा, E dot D S summation Q by epsilon zero, इसको गाउस के नियम का कौन सा रूप कहते हैं? समाकलीय रूप या समाकलन रूप कहते हैं। इसको गाउस प्रमेय भी कहते हैं। बात समझ में आई क्या? इसको क्या कहते हैं? गाउस प्रमेय भी कहते हैं। और इसी को यूज करके, इसी गॉस थ्योरम को यूज करके हम किसी भी आवेश वितरण के संगत या सतत आवेश वितरण के संगत क्या पता कर सकते हैं? विद्युत क्षेत्र पता कर सकते हैं। और ये नो, गाउस के नियम का अनुप्रयोग है ना, गाउस के नियम के अनुप्रयोग में हम क्या करते हैं? गाउस के आवेश वितरण के अनुसार क्या चुनते हैं? गाउसियन पृष्ठ। गाउसियन पृष्ठ चुनकर उस पर फ्लक्स की परिभाषा लगाते हैं, फिर गाउस का नियम लगाते हैं, दोनों से क्या मिलता है? फ्लक्स का मान। दोनों को क्या कर देते हैं? बराबर। वहाँ से जो रिजल्ट हमें पता करना है वो रिजल्ट हमें मिल जाता है। बात समझ में आई क्या? यस या नो? एक चीज ध्यान रखना, यहां से जो बड़ा सवाल बनता है वो बनता है गाउस के नियम का कथन लिखते हुए इसकी सहायता से अपरिमित एक समान आवेशित चालक तार के कारण विद्युत क्षेत्र, या फिर किसी परत के कारण, जो चालक परत हो सकती है या फिर कुचालक परत हो सकती है, और या फिर आवेशित गोलीय कोश के कारण। आपके सिलेबस में यही दो चीजें, राइट। और इसके बाद आपका चैप्टर क्या है? खत्म है। अरे नो, यहां तक किसी को दिक्कत नहीं है, है ना? गर्मी है, कल की क्लास के लिए रखते हैं। मेरे को थोड़ा अनईजी भी इसलिए फील हो रहा है क्योंकि मैं ना अभी थोड़ा बाल बाल कटवा के आ गया, फिर उसके बाद में क्या है कि वो पाउडर वाउडर डालते हैं ना, वो पाउडर तब तो नहीं लगता है, लेकिन जब गर्मी होती है तब लगता है, इसलिए नहाना जरूरी होता है। और नहाऊं कहाँ, तो नहाने के लिए कहाँ जाना पड़ेगा? घर जाना पड़ेगा। तो कल अपना ये चैप्टर क्या हो जाएगा? फिनिश हो जाएगा। ध्यान रखना, कल मैं बैक टू बैक आपको चार एप्लीकेशंस अनुप्रयोग करवाऊंगा। उसके बाद समय रहा तो कल ही, और नहीं तो परसों हम एक क्लास लेंगे, और वो वाली क्लास जरूर क्या रहेगी? लाइव रहेगी। क्यों? क्योंकि उस क्लास में हम करने वाले चैप्टर वन से रिलेटेड जितने भी एमसीक्यूज क्वेश्चन है वो करने वाले हैं। उनसे रिलेटेड कोई छोटे क्वेश्चन भी हुए वो भी करवा दूंगा, है ना। लेकिन फर्स्ट अपना टारगेट क्या रहेगा? फर्स्ट अपना टारगेट रहेगा सर एमसीक्यू क्वेश्चन और छोटे क्वेश्चन। ये नो? अरे हाँ या ना? और साथ के साथ बड़े क्वेश्चन तो मैं बोलते बोलते बता ही रहा हूं तुमको, यही आएंगे, यही चपड़े हैं। अब आप आइडिया लगा लो इसमें कितने बड़े क्वेश्चन बन रहे हैं, वही होंगे। कितनी परिभाषा है वही होगी, कितने गुणधर्म है, कितने क्या क्यों वाले सवाल है, बस यही बनने वाले हैं, राइट। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, पक्का। और धीरे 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 ये अपना जो है सिलेबस इधर भी आगे बढ़ता रहेगा। और अब डेली पढ़ेंगे भाई, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। कल तो मैं वो पंखा और लगवा दूंगा यहाँ, वैसे आज वो भैया आगे वापस गए, वो आए नहीं अभी तक, है ना। फिर मेरे को गर्मी और नहीं लगेगी तो फिर मैं और ज्यादा पढ़ाऊंगा, है कि नहीं। तो आठ से सवा आठ भी नहीं हो सकती है ना, आठ से सवा आठ तो नहीं करेंगे, आठ बजे पहले पहले तुम्हें फ्री कर देंगे, ठीक है। बात समझ में आ रही क्या? आ रही है नो? घर जाके मैं फिर कह रहा हूं, तब तक डेरिवेशन आपको लिखने हैं जब तक कि आपको याद ना हो जाए। यदि कोई एक बार तो नींद में भी झापट दे के खड़ा करे और कहे कि गाउस के नियम का अनुप्रयोग लिख, तो तू चारों ही लिख दे, उसको ये ना पूछे कि कौन सा लिखना, चारों ही लिख दे और फिर कहते कि ले तर जैसे जो छाट ले पांचों सौ में तो, है ना। है? हमें इंग्लिश पढ़ाते थे जब मैं कुचामन गया था, तो वहां एक सर थे, नाम भूल गया अगेन, तो वो ये कहते थे कि मेरे अंकल बहुत इंटेलिजेंट थे मैथमेटिक्स में, है ना। उनके ये आता था कि दस क्वेश्चन आते थे और उसमें से सात करने होते थे, ठीक है, अटेम्प्ट एनी सेवन ऐसा लिखा आता था। तो वो कहते थे कि मेरे अंकल इतने इंटेलिजेंट थे कि दस के दस लिख के और कहते थे चेक एनी सेवन। क्या लिख के आते थे? चेक एनी सेवन, कोई सा भी सात चेक कर ले और नंबर दे दे। मतलब इतना कॉन्फिडेंस होना चाहिए। क्यों? क्योंकि इतना कॉन्फिडेंस तभी आता जब प्रैक्टिस जबरदस्त हो, है ना। तो आपकी प्रैक्टिस जबरदस्त होनी चाहिए, इतना कि आप अथवा वाले क्वेश्चन को भी यूं मन मार के छोड़ गया हो, यार ये भी आता था, ये भी लिख दूं, है ना। ऑल दो बोर्ड में नहीं लिखना है, लेकिन फिर भी इतना होना चाहिए कि आपको अथवा वाले क्वेश्चन में भी कोई डाउट नहीं होना चाहिए। यस या नो? ठीक है, जय हिंद।